Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। और मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं chemistry का अनदर टॉपिक जो है आपके पास पॉलीमर्स। पॉलीमर्स आपको पता है डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, जिसमें हमारे पास प्लास्टिक आता है, इलास्टोमर्स आते हैं, इलास्टिक नेचर्स आता है, थर्मोसेटिक प्लास्टिक आएगा, थर्मो प्लास्टिक आपके पास आएगा, उसमें आपके पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो हैं पॉलीमर्स यूज़ किए जाते हैं, मोनोमर्स यूनिट्स होती है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और शाम को हम इसकी लाइव स्ट्रीम भी करेंगे, जिसमें हम पूरे के पूरे जो पॉलीमर्स हैं उनको डिटेल में आपके साथ स्टडी करेंगे। तो यहाँ पर जो है केवल क्वेश्चंस हैं, तो I hope कि आप जो है इनको काफ़ी ज़्यादा आपकी ये हेल्प करेंगे एग्ज़ाम में, चाहे आपका टेट हो या TGT हो, क्योंकि दोनों में जो है पॉलीमर्स पूछा जाता है। तो गाइज इस वीडियो के ऊपर टारगेट रखेंगे हम 51 प्लस लाइक्स का। तो शाम से पहले इसके ऊपर 51 प्लस लाइक कर दीजिए ताकि हम नेक्स्ट वीडियो जो है वो डाल सकें, और इसकी लाइव स्ट्रीम तभी होगी अगर इसके ऊपर जो 51 प्लस लाइक जो है अगर हो जाएंगे। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। हमारे पास पहला क्वेश्चन है, which of the following is naturally occurring polymers. यहाँ पे पूछा गया है कि कौन सा नेचुरल पॉलीमर्स है आपके पास। तो यहाँ पे अगर देखोगे तो पॉलीथीन, नाइलॉन, टेफ्लॉन सारे के सारे जो हैं आर्टिफिशियल हैं। टेफ्लॉन जो है आपके पास ये किया यूज़ किया जाता है एज ए जो आपके पास फ्राई पैन्स होते हैं, जो भी आपके पास कुकवेयर्स होते हैं, नॉन स्टिकी बनाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है टेफ्लॉन का। और यहाँ पे जो आपके पास स्टार्च है, स्टार्च जो है आपके पास नेचुरली पॉलीमर्स हैं। नेक्स्ट है हमारे पास neoprene is a polymer of. तो नियोप्रीन आपको पता होगा किसका पॉलीमर है, जो आपके पास सिंथेटिक रबड़ है। नेचुरल रबड़ का आपके पास आइसोप्रीन है और जो आपके पास सिंथेटिक रबड़ है वो आपके पास नियोप्रीन है। तो नियोप्रीन जो है वो एक्चुअल में किसका पॉलीमर है, तो वो किसका पॉलीमर है, वो है आपके पास क्लोरोप्रीन का। तो ऑप्शन नंबर ए जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास the monomer unit of PVC, polyvinyl chloride. तो यहाँ से आपका निकल गया पॉलीविनाइल क्लोराइड, यानी विनाइल क्लोराइड जो है इसका मोनोमर है आपके पास। नेक्स्ट है हमारे पास Bakelite is a condensation polymer of. आपको पता होगा कंडेंसेशन पॉलीमर्स क्या होते हैं, जिनमें क्रॉस लिंक्ड चेन होती है। क्रॉस लिंक्ड मीन कुछ इस टाइप में उनमें जो है वो चेन्स जो है वो प्रेजेंट क्रॉस लिंक होते हैं वो एक दूसरे के साथ। एक आपके पास लीनियर होती है, एक आपके पास ब्रांच चेन होती है, जिसमें जो ब्रांचेस होती है डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस होती है। तो जो बैकेलाइट है आपके पास वो कंडेंसेशन पॉलीमर्स है। I hope कि आपको पता लग गया होगा। एंड जो आपके पास कंडेंसेशन पॉलीमर है उसमें जो है डिफरेंट डिफरेंट मोनोमर्स यूज़ किए जाते हैं। जो आपके पास नॉर्मल सा ब्रांच चेन होगा या एडिशनल होगा, वहाँ पे केवल ऐड होंगे जो कि सेम टाइप के होंगे, बट कंडेंसेशन में डिफरेंट होते हैं। तो जो आपके पास बेकेलाइट है उसमें कौन सा जो मोनोमर है या कौन सा उसका पॉलीमर है जो उसकी उसमें यूज़ किया जाता है, वो होता है आपके पास phenol and H C H O, यानी C six H five O H and H C O H. तो ऑप्शन नंबर सी जो है आपके पास यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास Glyptal polymer is obtained from glycerol by reacting with, जो ग्लिप्टल पॉलीमर है आपके पास वो ऑब्टेन होता है ग्लिसरॉल से, तो उसे किसके साथ जो है रिएक्ट किया जाता है, उसे रिएक्ट किया जाता है थैलिक एसिड के साथ। नेक्स्ट है हमारे पास नाइलॉन 66, या आप इसे पढ़ते हैं नाइलॉन 66, इसे नाइलॉन 66 नहीं पढ़ते, इसे पढ़ते हैं नाइलॉन 66। एक आपके पास नाइलॉन 6 भी होता है, ये नाइलॉन 6 का मॉडिफिकेशन वर्जन है। तो नाइलॉन 66 इज ऑब्टेन फ्रॉम, जो नाइलॉन 66 है वो किससे ऑब्टेन होता है, तो इसके दो पॉलीमर्स हैं, फर्स्ट है एडिपिक एसिड एंड सेकंड है हेक्सामिथाइलिन डाई अमीन। तो ऑप्शन नंबर ए जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास which of the following is not an example of additional polymer. अब एडिशनल पॉलीमर मैंने आपको बताया है जो कि केवल सिंपल यानी दो को ऐड करके बनाया जाता है, उसमें जो है डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो है लीनियर या डिफरेंट टाइप के मॉलिक्यूल प्रेजेंट नहीं होते। तो यहाँ पे अगर देखोगे पॉलीस्टाइरीन, पॉलीइथाइलिन, तो ये जो है आपके पास एडिशनल पॉलीमर है। नेक्स्ट आपके पास आ गया पॉलीप्रोपाइलाइन टेरिलीन, तो टेरिलीन जो है आपके पास कंडेंसेशन पॉलीमर है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट हमारे पास Buna S is obtained by polymerization of butadiene and, जो ब्यूना एस है आपके पास यानी ब्यूटाडाइन स्टायरीन रबर, तो वो जो कि आपके पास पॉलीमराइजेशन से बनता है, तो उसमें कौन-कौन से पॉलीमर यूज़ किए जाते हैं या आप जिन्हें मोनोमर्स कह सकते हैं। तो फर्स्ट होता है ब्यूटाडाइन एंड सेकंड होता है स्टायरीन रबर, जो कि इसके नाम में ही आपके पास आ गया। नेक्स्ट है आपके पास caprolactam polymer is to given, जो कैप्रोलैक्टम है वो कहाँ से आपको मिलता है, वो मिलता है नाइलॉन 6 से। कैप्रोलैक्टम जो है नाइलॉन 6 का मोनोमर है। नेक्स्ट हमारे पास which of the following fibre are made of polyamide. आपको पता होगा डिफरेंट डिफरेंट लिंकेज होती है, साइनाइड की होती है, अमाइड्स की होती है, तो पॉलीअमाइड की लिंकेज जो है वो किस में प्रेजेंट होती है, वो प्रेजेंट होती है आपके पास नाइलॉन में। तो ये कुछ MCQ थे। इसके बाद हमारे पास आते हैं फिल इन द ब्लैंक्स। तो चलिए इनको भी देख लेते हैं क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। In Buna S, S stand for, तो अभी हमने आपको बताया एस क्या रिप्रेजेंट करता है आपके पास, स्टायरीन। ओके, नेक्स्ट है आपके पास the monomer unit of PAN, यानी पॉली अक्राइलोनाइट्रेट, जो इसका नाम है पैन का पॉली अक्राइलोनाइट्रेट। तो अक्राइलोनाइट्रेट जो है इसका मोनोमर है आपके पास। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास the monomer of P C T E F. तो इसका पूरा नाम है आपके पास poly chloro trifluoro ethylene, poly chloro trifluoro ethylene. तो इसका मोनोमर क्या होगा? पी को रिमूव कर दीजिए एंड बाकी जो है इसका मोनोमर है, इसका मोनोमर है chloro trifluoro chloro chloro trifluoro ethylene. Okay, next है आपके पास the monomer of glyptal are ethylene glycol and, तो यहाँ पे हमने अभी पीछे किया था ये जो आपके पास ग्लिप्टल है उसके मोनोमर्स कौन से हैं, ethylene glycol and phthalic acid. Phthalic acid जो है इसका मोनोमर है। नेक्स्ट है आपके पास the monomer of natural rubber, अभी हमने आपको बताया था isoprene. Synthetic rubber is obtain by the polymerization of chloroprene. Neoprene इसका मोनोमर है बट कहाँ से आता है ये, क्लोरोप्रीन से आता है। नेक्स्ट है आपके पास phenol formaldehyde resins is also known as, तो जो आपके पास फिनोल एंड फॉर्मेल्डिहाइड है वो स्पेशली है आपके पास बैकेलाइट, तो इसका राइट आंसर होगा बैकेलाइट। नेक्स्ट है आपके पास question number eight, an example of fibre polymer is, तो फाइबर पॉलीमर आप ले लीजिए एन सिक्सटी सिक्स यानी nylon six six. The polymer obtained from monomer one three butadiene and styrene is called, तो one three butadiene and styrene अभी हमने किया था, तो इसका जो राइट आंसर आएगा ब्यूना एस यानी ब्यूटाडाइन स्टायरीन रबड़ इसे कहा जाता है। तो नाइन का ये आंसर है। नेक्स्ट है आपके पास hexamethylene diamine and adipic acid are polymer to give, तो हेक्सामिथाइलिन डायमीन एंड जो आर पॉलीमर किसके हैं ये, ये है आपके पास नाइलॉन सिक्स सिक्स के। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, यहाँ से आपके पास क्वेश्चन बन जाता है। मैक्सिमम टाइम यही क्वेश्चन पूछा जाता है पॉलीमर से रिलेटेड, तो आप इन टॉपिक्स को डिटेल में ज़रूर पढ़िए। और अगर आपको लाइव स्ट्रीम चाहिए शाम को इन सभी टॉपिक्स से रिलेटेड, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आएगा ही आएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी है, तो आप हमें कमेंट कीजिए एंड जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.